नमस्कार मित्रों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद्धी पक्षर तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं सबसे पहले वो जान ले हमारे चैनल के बारे में कि हमारे चैनल है क्या तो मित्र हमारे चैनल पे जो भी एक्जाम भविस्य में आने वाले होते हैं उनसे संबंदित प्रेक्टिस सेट, मॉडल पेपर और अच्छी से अच्छी PDF आपको प्रवाइड की जाती है तो जैसा कि आप सबी जानते हैं UPSI, बिहार SI और उत्रप्रदेश लेकपाल और हाई कोट का एक्जाम बहुत निकट है तो उससे संबंदित हम लगातार सेट आप लोग को प्रवाइड कर रहे हैं तो जो लोग नए हैं वो जाके वो सेट भी डाउनलोड कर सकते हैं तो नए लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करने हैं तो मितरों हम लोग आज बात करने वाले हैं ट्रिपल सी एक्जाम आप पास कैसे करेंगे तो सबसे पहले इसी बात को लेके हम आफ़ी बात को आगे बढ़ा दें कि triple C का जो एक्जाम होता है वो 90 मिरट का होता है और इसमें 100 प्रसनाते हैं जिसमें से 50 true of false के होते हैं और 50 बाविकलपी के होते हैं तो मित्रों आईए हम आपको बताते हैं कि ये एक्जाम आप पास कैसे करेंगे और क्या तरीका होता है इस एक्जाम को पास करने का तो इस एक्जाम में A, B, C, D आपको ये ती चार पकार के ग्रेड दिये जाते हैं आप इनमें से कोई भी ग्रेड पाईए वो फर्क नहीं करता क्योंकि एक्जाम में ये नहीं मांगते कि A ग्रेड लाईए, B ग्रेड लाईए, C ग्रेड लाईए या D ग्रेड लाईए तो कोई भी ग्रेड लाईए आप एक्जाम देने के लिए eligible हो जाएंगे और UP ग्रेड में तो 70% एक्जाम ऐसे हैं जिनमें ट्रिपल सी विल्कुल मानने है तो मित्रों आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल सी को लेके है कि आपको पास कैसे करना है, ये मैं आपको तरीका यानि कि ट्रिक बताने वाला हूँ कि आप इसको कैसे पास करेंगे तो सबसे पहले उन 50% की बात करते हैं जो true-false के रूप में आते हैं तो इन में से अगर आपको कोई प्रसन लग रहा है कि ये गलत है तो उसमें false लगाए ये बाकी सब में आप true लगा किया ये यानि 30 से 32 प्रसन ऐसे होते हैं जो true होते हैं बहुत कम प्रसनों के false होने की संभावना होती है तो आपको अगर 5 प्रसन आ रहे हैं तो उनको आप false कर दीजिए बाकी सब true कर दीजिए तो इसी इस्तिती में आपके 30 से 35 नमबर यहां से भी न में जाते हैं बात कर देए बहुती कि तो प्रसन बहुती के भी आते हैं तो आगर उनमें से आपको कोई परसन आ रहा है तो आप už को टिक करेदेगे अने था अगर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है तो आप option भी कर के चलेए यह आप 100% तो नहीं लेकिन 70-80% वह option सही होता है अब बात करते हैं triple C exam में एक option D number पर आता है वो all of above का आता है तो triple C के exam में 5-7 person ऐसे आते हैं जिसका option यही होता है all of above और यह option हमेशा हमेशा 100% सही होता है तो आप इसको आठ्बून के टिक करके आएंगे तो हमेशा आपका यह सही होगा तो 5-6 number आपके ऐसे मिल गए और 10-12-15 number आपको वैसे मिल गए अब एक option आता है B number पे वो होता है both A and B का तो यह भी option 100% सही होता है तो जिस person में आपको यह option मिलता है उसको भी आप आठ्बून के टिकर सकते हैं तो बात करते हैं क्यों क्यों कि ट्रिपल जी का एक डाम ऐसा होता जिसमें 20% ऐसे होते हैं जो किसी को भी नहीं आते तो ऐसी इस्तिति में आपको करना क्या है उस प्रस्थन में आपको B टिक करके चले आना है तो आपका वह 100% सही हो जाएगा तो कि मैंने पिछले एक साल में तकरीबन 100 लोगों को इसी ट्रिक से पास कराया है यहां इस बात की गारेंटी नहीं लेते कि आप A ग्रेड लाएंगे बी ग्रेड लाएंगे लेकि इस बात की जरूर लेते हैं कि आप C या D में एक ग्रेड जरूर लेके आएंगे तो बितनों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था कि आपको ट्रिपल सी का एक्जाम पास करने का तरीका कैसे है अगर आप सारे ट्रू करके आते हैं तो 30 नमबर आपको वहां से मिलेंगे और 10 प्रसंट आपको आते ही होंगे तो 40 हो गए 5 प्रसंट आपके अब अब वाले ह हो जाते हैं और 10 प्रसंट आप इजह उदर से करके अगर टिक करते हैं तो 10-12 प्रसंट वैसे सही हो जाते हैं तो इस तरह से आपके 55-60 नमबर हो जाते हैं और प्पल सी एक्जाम में पास होने के लिए 5 नमबर ही जरूरी होता है जो आप कंप्लेट कर जाएंगे और इस ए फितना ही लगातार हमसे बने रही है और आगे की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे।